और दोस्तों देखिए गाय का दूद निकालने के लिए हम लोगों को इतना दूर से आना पड़ा और दोस्तों देखिए हमारा मिल्किंग हो गया है और इतना ही दूद निकाले हैं और देखिए दोस्तों दो दो दीन रहके फिर से हम लोग उस घर पे चले जाएंगे क्योंकि क्या बोलते हैं इरिक्सा बोलते हैं तो भाईया को फोन किये तो यह आ गए हैं अब हम लोग भी निकलेंगे तो बने रही हमारे ब्लोग में अब चलते हैं तालाब घर दोस्तों देख लीजिए हम लोग पर छोड़ने के लिए कितना लोग बजार लगा दिये अब यहां से हम चलते हैं दोस्तों अब पुराना वाला घर छोड़ करके जो बच्पन वाला घर है देखिए अचना उदर बैठी हुई है सबी लोग बैठे हैं और एक और मेह माना जिनको हम लोग रास्ते में ही उतार देंगे वो वहां से चले जाएंगे तो दोस्तों बने रहे हमारे ब्लोग में देखिए गाया इधर लेकर जाएंगे और यहीं पर हमारा बच्पन बिता हुआ है दोस्तों यह हम लोग का मतलब मेरा जनाब भूमी है तो अब दोस्तों देखिए हम लोग यहां पर पहुंच चुक है इस गाउं में और अपने तलाब घर वाले घर पे अर्चना कि मम्मी का जो घर है तो अभी हम लोग पहुंच चुके है अभी रास्ते में यह गउवे में है तो इधर टेटर आ रहा है तो इसलिए थोड़ा ह हम लोग रुके हुए है साइड दे रहा है ताल है देखिए दोस्तों है हाँ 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 है देखिए सभी लोग यहां के सभी लोग पैचानते हैं और वहां पर हम गये थे तो बच्पन में राते थे तो अभी इस समय कोई उतना नहीं पैचानता है क्योंकि 24-25 साल हो के हम लो क्योंकि दोस्तों देखिए हम लोग तालाब घर पहुंच चुके अधर देखिए अत्वरिया वहां खड़ी है और नंदू भी इधर है देखिए यह देखिए भाग रहा है अब चलेंगे दोस्तों तालाब घर में भी सबसमान निकाल लिया जाए हाँ हाँ ले चलिए आजाओ बाबू बाबू लेओ चलिए देखिए घर बनाया है तो इनको अपना घर दिखा रहे हैं बोलें कि यह कौन सा घर है अजीब सा लग रहा होगा तो यह आगा हम लोग तालाब घर में देखिए आजा बाबू अर्चना आजाओ और कई दिन दोस्तों हम लोग उधर रहे हैं दो दो दिन दो दिन रहा हैं और तीसे दिन फिर से तालाब घर में पहुँच गया है तो इधर थोड़ा सा जार बाहर करके फिट कर रहे हैं दोस्तों अंदर भी पाणी चाय पिला देंगे और इनको भी बीजिनेस है भाई जाएंगे तभी तो दस रुपिया कमाएंगे तो भाड़ा ले करके यहां से चले जाएंगे फिर उधर और अपना साम तक घर पहुँच जाएंगे तो अब दोस्तों अंदर भी इनको बिठ जाते हैं ले चलके आज दोस्तों देखिए आ गया हम लोग तालाव घर में थोड़ा सफाई फाई का लिया बच्छिए चपलिकाली बच्छिए और देखिए यही है हमारा घर और दोस्तों हम लोग यहीं पे रहते हैं आप लोग तो जानते ही है जितने लोग जूड़े हैं आनंद आ रहा है कि नहीं यहां अच्छा लग रहा है दोस्तों यहां का आनंद ही कुछ अला देखिए पानी में घर और यहां सुकुन भी अच्छा मिलता है बहुत मस्त है ना अच्छा लग रहा है यहां पर देखिए तो उस घर पर से यह भाईया वहीं इनका घर है गय को देखाई होंगे तो इनके पास भी गय है तो अकसर हम लोग गय ही पालते हैं इस लिए कि भाइस नहीं पालते हैं गय में दो फायदा एक तो पुन्य का काम होगा और दूसरा दूद, दही, घी सब कुछ मिलेगा तो उससे बढ़िया भाइस नहीं पालो गय ही पालो तो दोस्तों अभी भाईया को नस्ता पानी कुछ करा देते हैं उसके बाद से इनको छोड़ देंगे और दोस्तों देखिए भाईया को नस्ता पानी हम करा दिये हैं अब हम लोग चलते हैं सडक पर क्योंकि भाईया को भी जाना जरूरी है क्योंकि जाएंगे तभी तो दस कमाएंगे तो चलिए आईए अचना की ममी आई हुई है तो उधर बैठी है भावी जी लोग से बात कर रही है क्या हुआ साधी में कैसे कैसे क्या गया यह सब बात चल रहा है और यह हमसे बड़े हैं तो पड़ोस के ही है भाईया अब आजए और देखे दोस्तों इधर अत्वरिया है अभी इसको चारा और खिलाएंगे और भाईया का गाड़ी है अश्चना इस पे खेल रही है तो अभी लेके यह जाएंगे और दोस्तों देखिए भाईया आब निकल रहे हैं घर की और जाएंगे तो मार्केट में जहां हम दूद देते हैं जीस मार्केट में उसी मार्केट में सवारी बैठाएंगे और फिर उधर चले जाएंगे अपने तरब यहां से ज्यादा दूर नहीं है दस किलो मीटर है हमारा वो बच्वन वाला घर तो अभी चलते हैं अत्वरिया को हरा चारा खिलाते हैं भाबी जी खिलाई थी दो दिन और दूदो निकाले हुई थी ठीक अभी चलिए देखिए और दोस्तों देखिए भाईया चले गए अपना गाड़ी ले करके यह रिक्सा और इधर साम हो गया है तो अत्वरिया का काव मिल्किन करने जा रहा है दोस्तों और देखिए यह पिना गई है हमारी तो अभी इसका मिल्किन करते हैं और दोस्तों कई दिन हो गया है उधर हम लोग साधी में गये थे तो भाबी जी के भरो से छोड़े थे तो देखिए और इसको मतलब समय से वही लोग खिला पिला रहे थे तो देखते हैं अभी कि आज कई दिल पे दूद निकाल कल से फिर से हम लोग निकालेंगे और दोस्तों फिर से दो दिन बाद हम लोगों को चला जाना है उसी घर के क्योंकि एक साधी और है तो आज और कल दो दिन रहेंगे फिर परसों हम लोग जाएंगे तो दोस्तों पूरा मिल्किन कर लेते हैं उसके बाद आप लोगों को दि कि दillos्तों देखिया मारे कव मिलकिंग हो गया है ड्वोस्तों देखिए गाय का दूद निकालने के लिए हम लोगों इतना दूर से आना पड़ा क्याँ कि भाभी जी को दूद नहींने देघे रही थी किसी को दूद निकालने नहीं देuk रही तो इतना दूर से तो इसलिए दोस्तो थोड़ा सा दूद कम हो रहा कि समय से खा नहीं रहे हैं हमारी तो दोस्तों अगर ये वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो का लाइक करिएगा चैनल को सस्क्राइब कर लिजिएगा दोस्तों जाहिए दोस्तों जाहिए दोस्तों